स्वागत है आप सभी का हमारे और आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes में। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग बहुत दिनों से इस इंतज़ार में थे कि I T I का फॉर्म आखिर कब से भरा जाएगा। तो आप लोग के लिए एक गुड न्यूज़ है, क्योंकि I T I का जो फॉर्म है आखिर कब से भरा जाएगा इसका जो एक्सपेक्टेड डेट है वो फाइनली आ चुका है। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपको मालूम चल जाएगा कि bihar iti का फॉर्म आखिर कब से भरा जाएगा। इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि bihar iti का जो न्यू सिलेबस है आखिर क्या है, यानी bihar iti का जो परीक्षा होगा उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं कि bihar iti में टोटल पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा सीट है। तो इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि किस कैटेगरी में आखिर कितना सीट है, यानी E B C, S C, S T, U R, E W S, R C G, यानी जो आपका जो कैटेगरी होगा तो आपके कैटेगरी यानी आपके जाति में टोटली सीटों की संख्या आखिर कितनी है पच्चीस हज़ार के सीट में से। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपको और कोई भी वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगी। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर जरूर देखिएगा ताकि जितने भी आप लोग का डाउट हो, जितने भी आप लोग का क्वेश्चन हो, सभी का आंसर मिल जाए। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं यह bihar iti का प्रोस्पेक्टस है और इसी के माध्यम से हम आप सभी को बताने वाले हैं कि जो आप लोग का फॉर्म है आखिर कब से भरा जाएगा, bihar iti का न्यू सिलेबस क्या है, bihar iti में आखिर कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, bihar iti में किस कैटेगरी यानी किस जाति में कितना सीट है। इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि बिहार में टोटली I T I की संख्या आखिर कितनी है। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं कि हमारे चैनल यानी आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल diploma classes के माध्यम से bihar iti के फॉर्म से लेकर के एडमिशन तक जितने सारे प्रोसेस होते हैं उसके ऊपर सटीक रूप से इंफॉर्मेशन दिया जाता है। इसके साथ साथ bihar iti का तैयारी एकदम फ्री में भी करवाया जाता है। तो चलिए अब आप सभी को बता दें कि आखिर किस कैटेगरी में कितना सीट है और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे और कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम कमेंट को पढ़ते हैं और जो आप लोग का डाउट होगा उसका आंसर को वहां पे अपलोड कर देते हैं। तो देखिए पहला जाति है, जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं एस सी यानी अनुसूचित जाति, तो इसमें टोटली सीटों की संख्या कितनी है, सोलह परसेंट है। दूसरी है अनुसूचित जनजाति यानी जो एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं इनके लिए मात्र एक परसेंट सीट है। इसके नीचे है ई बी सी यानी अत्यंत पिछड़ा वर्ग, इन लोगों के लिए टोटली सीटों की संख्या अठारह परसेंट है। इसके नीचे है बी सी यानी पिछड़ा वर्ग, तो इसमें टोटली सीटों की संख्या कितनी है, बारह परसेंट है। इसके नीचे है आर सी जी यानी आरक्षित वर्ग की महिलाएं, तो इन लोगों के लिए टोटली सीटों की संख्या तीन परसेंट है। इसके नीचे है ई डब्ल्यू एस, तो देखिए इन लोगों के लिए टोटली परसेंटेज कितना है, दस परसेंट सीट है। इसके नीचे है you are, तो इनमें जो है टोटली परसेंटेज कितना है, चालीस परसेंट सीट है। तो आप लोग पच्चीस हज़ार का चालीस परसेंट निकाल लीजिएगा तो आपको मालूम चल जाएगा कि जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं आखिर उनके कैटेगरी में टोटली सीटों की संख्या कितनी है। तो आप लोग ये देख लिए कि किस कैटेगरी में कितना परसेंट सीट है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि bihar iti के परीक्षा में आखिर किस किस विषय से क्वेश्चन पूछा जाता है और किस विषय से कितने मार्क्स का क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा डिटेल में लिखा गया है। सबसे पहले आप सभी को बता दें कि जो आपका एग्जाम है यानी bihar iti का एग्जाम ये टोटली दो घंटा पंद्रह मिनट का होता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख लिए होंगे। इसके नीचे बताया गया है कि bihar iti में टोटली तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला है गणित यानी मैथमेटिक्स, दूसरा है सामान्य विज्ञान, तीसरा है सामान्य ज्ञान। और आप लोग देख सकते हैं प्रत्येक सब्जेक्ट से पचास पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी टोटली क्वेश्चन की संख्या हो गया एक सौ पचास। और जो आपका एक क्वेश्चन होगा ये दो मार्क्स का होगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जब आप एक सौ पचास में दो से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो हो जाएगा तीन सौ। तो इसे क्लियर होता है कि जो bihar iti है इसमें तीन सौ मार्क्स का एग्जाम होता है। और एक क्वेश्चन जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि सर बता दीजिए कि जो bihar iti का परीक्षा है इसमें निगेटिव मार्किंग होता है या नहीं होता है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि प्रत्येक सही उत्तर के लिए दो अंक मिलेंगे। इसके बगल में है गलत उत्तर के लिए अंक की कटौती नहीं होगी, यानी निगेटिव मार्किंग नहीं होता है bihar iti के प्रवेश परीक्षा में।
तो I hope जो आप लोग का क्वेश्चन था कि निगेटिव मार्किंग होता है कि नहीं होता है, ये फाइनली क्लियर हो गया होगा। अब चलिए आप सभी को बता दें कि बिहार में टोटली I T I college कितना है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है कि टोटली I T I college कितने हैं और कितने डिस्ट्रिक्ट में है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पटना में टोटली कितना कॉलेज है, I T I one two three four five six, यानी सिक्स I T I college है केवल पटना में। उसके नीचे भोजपुर है, बक्सर है, रोहतास है। आप लोग जैसे जैसे स्क्रॉल कीजिएगा आप लोग देखिएगा कि आपने आपके अपने डिस्ट्रिक्ट में आखिर टोटल कितने I T I college है। अगर आप लोग इसका पी डी एफ को लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम से ले सकते हैं और टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को दे दिया गया है। तो जाइए टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए और इस पी डी एफ को ले लीजिए और देख लीजिए कि आपके अपने डिस्ट्रिक्ट में आखिर कितने I T I college है। इसके साथ साथ अगर आप लोग I T I का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम से ले सकते हैं और टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को दे दिया गया है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि बिहार में टोटली जो I T I college है उसके अंदर टोटली सीटों की संख्या आखिर कितनी है। तो इसके लिए हमको इसको थोड़ा सा ऊपर की ओर स्क्रॉल करना होगा और जैसे आप लोग भी स्क्रॉल कीजिएगा तो देखिए इसको जो है, हाँ देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि लिखा गया है पच्चीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ, इसके बगल में है तेरह सौ इकतालीस, इसके बगल में है तेरह सौ इक्कीस, यानी लगभग में छब्बीस हज़ार सीट है bihar I T I के कॉलेज में। तो आप लोग देख लिए कि सिलेबस क्या है, किस कैटेगरी में कितना सीट है, बिहार में टोटली कितने I T I college हैं। अब चलिए आप सभी को बता दें मेन क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन को जितने भी स्टूडेंट थे सभी के द्वारा कमेंट करके पूछा गया था कि सर बता दीजिए कि जो हम लोग का फॉर्म है आखिर कब से फिलअप किया जाएगा। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं कि जो I T I का फॉर्म है हर एक साल मैट्रिक के रिजल्ट के करीबन एक या दो दिन के बाद से फिलअप होना शुरू हो जाता है। तो अब की बार जो रिजल्ट है यानी मैट्रिक का रिजल्ट एक करीबन मार्च के लास्ट वीक तक पब्लिश हो जाएगा। तो इससे क्लियर होता है कि जो आप लोग का फॉर्म है यानी bihar I T I दो हज़ार तेईस का जो फॉर्म है अप्रैल माह के प्रथम वीक से ही फिलअप होना शुरू हो जाएगा। और इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेश्चन होगा, कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा।